निलंबित IAS puja singhal की जेल में बिगड़ी तबीयत, इलाज के लिए RIMS में कराया गया भर्ती। लालू यादव वाले कमरे में puja singhal को जगह मिली है। पेइंग वार्ड के कमरा नंबर A11 में puja singhal ईडी के दोनों आरोपी आमने सामने है। पहले से RIMS के पेइंग वार्ड में भर्ती है पंकज मिश्रा। और इसी खबर पे हमारे संवाददाता सनी हमारे साथ जुड़ चुके हैं लाइव। जी, आपसे पूछना चाहेंगे कि IAS puja singhal कल उनकी तबीयत बिगड़ गई थी और आज RIMS में उन्हें भर्ती कराया गया।
बिल्कुल सही कहा डिंपल आपने कि निलंबित IAS अधिकारी puja singhal की कल देर शाम अचानक तबीयत खराब हुई थी, जिसके बाद उन्हें होटवार केंद्रीय कारा से सीधे RIMS लाया गया था। और एक बात जो देखने को मिली कि RIMS के जिस पेइंग वार्ड में puja singhal फिलहाल भर्ती है, यह वही कमरा है जिसमें कभी राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव रहा करते थे। मैं आपको दिखाता हूं सीधी वो तस्वीर कि यही वो RIMS का पेइंग वार्ड है जिसमें फिलहाल निलंबित IAS अधिकारी puja singhal भर्ती है। और पहले से ही इस पेइंग वार्ड के पहले तल्ले पर जो ईडी के आरोपी हैं, मुख्यमंत्री hemant soren के विधानसभा के जो प्रतिनिधि हैं पंकज मिश्रा, वो भी इसी पेइंग वार्ड के पहले तल्ले पर भर्ती हैं। यानी कि दोनों आरोपी आमने सामने हैं। फिलहाल puja singhal के सीने में अचानक दर्द हुई थी, जिसके बाद उन्हें RIMS के कार्डियोलॉजी विभाग लाया गया था और कार्डियोलॉजी विभाग में जो चिकित्सक हैं, HOD हैं, डॉक्टर प्रकाश कुमार की देखरेख में उनका इलाज किया गया था और फिलहाल उन्हें RIMS के इसी पेइंग वार्ड में रखा गया है। और पहले से ही RIMS के इसी पेइंग वार्ड में पंकज मिश्रा भी भर्ती हैं, यानी कि ईडी के जो दो आरोपी हैं वो RIMS के इसी पेइंग वार्ड में है। फिलहाल चिकित्सकों से जो सूचना मिली है कि puja singhal के चेस्ट में इंफेक्शन पाया गया है, जांच भेजा गया है, सैंपल रिपोर्ट आने के बाद ही पता चल सकेगा कि क्या कुछ समस्याएं हैं। फिलहाल उन्हें माइग्रेन की भी समस्या है, यही कारण है कि जो न्यूरोलॉजी के चिकित्सक हैं उन्हें कॉल किया गया है ताकि वो आकर RIMS में भर्ती puja singhal की इलाज कर सके। वहीं puja singhal के पैर में भी चोट लगी है, जिसको लेकर जो हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर हैं, ऑर्थोपेडिक डॉक्टर को बुलाया गया है। तो फिलहाल puja singhal ने शायद कभी नहीं सोचा होगा डिंपल कि करोड़ों रुपए के अस्पताल पल्स की मालकिन को शायद RIMS के इस पेइंग वार्ड में भर्ती होना पड़ेगा। डिंपल।
सत्यव्रत, शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो जैसे सत्यव्रत बता रहे थे कि IAS puja singhal RIMS के अस्पताल में भर्ती है और वहीं पर पंकज मिश्रा भी है।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।